अब अगर हम सावधानियों की बात करें कि अगर हम अप्रत्यक्ष मौखिक अनुसंधान के द्वारा समंकों का संकलन करते हैं तो हमको कौन-कौन सी सावधानियां अपनानी चाहिए। यहाँ पर हमको सबसे पहले तो तथ्यों की पुष्टि कर लेनी चाहिए, यानी कि जिस व्यक्ति से हम जानकारी ले रहे हैं उसने हमको जो बात बताई है, जो सूचनाएं दी हैं, उनकी पुष्टि अच्छे से कर लेनी चाहिए कि वो सारे जो इन्फॉर्मेशन मिली हमको, जानकारियाँ मिली हैं, वो सही हैं। वैसे ही हमको सही व्यक्ति का चयन करना चाहिए, यानी जो उससे संबंधित हो, जो उस व्यक्ति के बारे में, जिसके बारे में हमको जानकारी चाहिए उसके बारे में वो बहुत अच्छे से जानता हो, उस विषय पे बहुत अच्छी उसकी जानकारी हो, उसी व्यक्ति का चयन हमको करना चाहिए। और ये भी ध्यान रखना चाहिए कि जिस व्यक्ति से हम सूचना ले रहे हैं, जानकारी प्राप्त कर रहे हैं, उसकी मानसिक स्थिति सही है या नहीं है। नहीं तो हो सकता है वो आपको अन्य व्यक्ति के बारे में कोई गलत जानकारी भी दे सकता है। बिल्कुल इसी तरह हमको ध्यान रखना चाहिए कि जो हमको सूचना प्राप्त हो रही है वो स्पष्ट हो, सटीक हो, संदेहास्पद ना हो, यानी हम खुद इस संदेह में ना रह जाएं कि उसने जो सूचना दी है उसका वास्तविक अर्थ क्या है, वो क्या कहना चाह रहा है। तो ये चीज़ों का हम यहाँ पर जब हम अप्रत्यक्ष मौखिक अनुसंधान करते हैं तो हमको ध्यान रखना होता है। ये थी प्राथमिक समंकों के संकलन की दूसरी विधि। अगर हम प्राथमिक समंकों के संकलन की तीसरी विधि की बात करें तो तीसरी विधि आती है स्थानीय संवाददाताओं द्वारा सूचनाओं को एकत्र करना। तो जब हम स्थानीय संवाददाताओं द्वारा सूचना एकत्र करते हैं तो हम क्या करते हैं कि क्षेत्र विशेष में बहुत सारे संवाददाता हम नियुक्त कर देते हैं और उन संवाददाताओं के द्वारा हम सूचनाएं प्राप्त करते हैं और उन सूचनाओं के आधार पर हम अपने आंकड़ों का संकलन कर लेते हैं। तो क्या होता है, जब हम स्थानीय संवाददाताओं द्वारा हम सूचना प्राप्त करने का प्रयास करते हैं तो इस विधि की कौन-कौन सी विशेषताएं होती हैं, ये आइए हम देखते हैं। एक तो इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह है कि विस्तृत क्षेत्र के लिए बहुत उपयोगी होती है। आप देखते हैं कि आप छत्तीसगढ़ में बैठ के देश दुनिया की खबरों को न्यूज़ चैनल में देखते हैं तो वो सारी चीज़ें आपको कैसे पता चलती है? क्योंकि सभी न्यूज़ चैनल के बहुत सारे संवाददाता अलग-अलग देश के पूरे हिस्सों में फैले होते हैं। किसी भी क्षेत्र में कहीं भूकंप आया या कहीं तूफान आया या कहीं बाढ़ आई, कोई भी आपदा या किसी भी तरीके का कोई भी समाचार होता है वो मिनटों में आपको मिल जाता है। तो ये कैसे मिल पाता है? क्योंकि उन सभी न्यूज़ चैनल के अपने-अपने संवाददाता अलग-अलग क्षेत्रों में बैठे हुए हैं। तो ये एक इसकी सबसे बड़ी विशेषता है कि इसका क्षेत्र जो है विस्तृत क्षेत्र के लिए भी, बड़े क्षेत्र के लिए भी ये बहुत उपयोगी होती है। दूसरे इसके गुण की हम बात करें तो इसमें देखा जाए तो अगर हम अनुसंधानकर्ता की बात करते हैं तो वह उसका जो होता है वो कम लगता है, समय जो होता है वो कम लगता है, क्योंकि वो किसी थर्ड पर्सन से, किसी अन्य व्यक्ति से, अपने संवाददाता से उन जानकारियों को हासिल कर लेता है। समय इसलिए कम लगता है क्योंकि उसको उस क्षेत्र विशेष में स्वयं जाना नहीं पड़ता है।
जाने आने का उसका खर्च बच जाता है और समय इसलिए कम लगता है कि वो बहुत जल्दी से उस सूचनाओं को ऑनलाइन माध्यमों से, इंटरनेट उपकरणों के माध्यम से, मोबाइल से या ईमेल के द्वारा बहुत आसानी से और बहुत जल्दी प्राप्त कर लेता है। तीसरी इसकी महत्वपूर्ण विशेषता है कि मितव्ययी है। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि इसमें धन भी कम लगता है, वहाँ पर उसको जाना नहीं पड़ता है। आपने देखा ऑनलाइन सेवाएँ आजकल काफ़ी सस्ती भी हो गई हैं। इंटरनेट के माध्यम से या व्हाट्सएप या फेसबुक या अन्य समाचार पत्रों के माध्यम से आप बहुत आसानी से, बहुत जल्दी से देश दुनिया की बहुत सारी सूचनाओं को आसानी से प्राप्त कर लेते हैं। वैसे ही इसके एक हम गुण की बात करें तो हम देखते हैं कि शीघ्र परिणाम, जल्दी से जल्दी। हम देखते हैं कि जब भी हम न्यूज़ चैनल खोलते हैं तो पाँच मिनट के अंदर हम देश दुनिया की तमाम खबरों को एक साथ ले लेते हैं, एक साथ प्राप्त कर लेते हैं। तो इसके जो परिणाम होते हैं वो शीघ्र, जल्दी से जल्दी, तुरंत के तुरंत हमको प्राप्त हो जाते हैं। अब जैसे इसके बहुत सारी विशेषताएँ हैं, बहुत सारे गुण हैं, वैसे ही इसमें बहुत सारी कमियाँ भी हैं, इसमें बहुत सारे दोष हैं। आइए देखते हैं कि इस विधि में कौन-कौन से दोष हैं। एक तो इनमें जो सूचनाएँ होती हैं वो ज़्यादातर सूचनाएँ अनुमान के आधार पर होती हैं, क्योंकि बहुत फास्ट वो सूचनाएँ हमको प्राप्त होती हैं तो एग्जैक्ट जो जानकारी होती है, वास्तविक जो जानकारी होती है वो मिल नहीं पाती और हर कोई पहले से पहले खबर देने के चक्कर में हमेशा जो सूचनाएँ देता है वो अनुमानता ही देता है, अनुमान के आधार पर ही देता है। तो ये एक समस्या बनी रहती है। दूसरी इसकी अगर हम दोष की बात करें तो अब क्योंकि हमने एक पॉइंट देखा कि अनुमान के आधार पर प्राप्त होती है, तो दूसरा एक पॉइंट इसका दोष का ये भी निकल के आता है कि सत्यता की पुष्टि नहीं होती, क्योंकि अनुमान है तो बिल्कुल एग्जैक्ट है, फैक्ट है, सत्य है, ये नहीं कहा जा सकता है, तो सत्यता का भी इसमें थोड़ा सा अभाव रहता है। तीसरी बात ये इसके एक दोष निकल कर सामने आता है कि मौलिक नहीं होती, क्योंकि हम डायरेक्ट उस खबर को प्राप्त नहीं करते, कोई अन्य व्यक्ति हमको वो खबर देता है तो उसमें मौलिकता का कहीं ना कहीं अभाव होता है। तो ये थे इसके कुछ दोष। अब अगर हम संवाददाताओं के द्वारा अनुसंधान करना चाहें तो हमको कुछ सावधानियां रखनी होंगी। कौन-कौन सी सावधानियां हमको रखनी होंगी वो हम देखते हैं यहाँ पे। एक तो हमको जिस क्षेत्र में भी हम अपना संवाददाता नियुक्त कर रहे हैं वो काफ़ी योग्य होना चाहिए और उस कला में निपुण होना चाहिए। जैसे कि हमने प्राथमिक समंकों के संकलन के समय पढ़ा कि जो संवाददाता है, जो व्यक्ति है, जो प्रश्नावली भरवा रहा है, वो व्यवहार कुशल होना चाहिए और सामने वाले व्यक्ति का विश्वास हासिल कर सके ऐसा व्यक्ति होना चाहिए। तो एक तो हमको इस बात का ध्यान रखना है। दूसरी बात कि उसका कार्य क्षेत्र निर्धारित होना चाहिए, यानी प्रत्येक संवाददाताओं को ये, ये पता रहना चाहिए कि किस किस क्षेत्र में उसे कार्य करना है, किस किस क्षेत्र की संबंधित जानकारी उसको हासिल करनी है। इस चीज़ को पहले से ही इसका विभाजन कर दिया जाना चाहिए। इसमें ये एक सावधानी रखनी चाहिए कि सूचनाएँ जो है वो सही समय पर सही सूचना देनी चाहिए, क्योंकि बहुत तेज का ज़माना है, हर चीज़ बहुत तेज हो, हो रही है, खबरें जो है वो बहुत तेज आप तक पहुँचाने का प्रयास किया जाता है। तो संवाददाता को भी अपने तरफ़ से भी प्रयास करना चाहिए कि वो सटीक सूचना सही समय पर जो अनुसंधान करता है उसको पहुँचा सके। वैसे ही एक सावधानी यहाँ पर यह भी रखनी चाहिए कि अशुद्ध जो खबरें होती है, गलत जो खबरें होती हैं, उन खबरों से बचना चाहिए। और जो सूचनाएँ अनुसंधानकर्ता प्राप्त करता है, डायरेक्ट उस पर वो फोकस ना करके उसको पहले उसकी पुष्टि कर लेनी चाहिए, उसके बाद ही उन आंकड़ों को प्रयोग में लाना चाहिए। तो ये कुछ ऐसी सावधानियाँ हैं जिनको जो अनुसंधान करता है वो जब प्राथमिक आंकड़ों का संकलन करता है तो उसको ध्यान में रखना चाहिए। अब हम जो समंकों के संकलन की विधियाँ में हम अगली विधि इसकी देखेंगे जो कि चौथी विधि है, जिसे हम कहेंगे सूचकों द्वारा प्रश्नावली भरवाना। बहुत साधारण विधि, अभी तक बार-बार हम पढ़ते आ रहे हैं कि प्रश्नावली जो होती है वो एक ऐसा उपकरण होता है जिसके द्वारा हम हम बहुत सारे लोगों की सूचनाएँ एक ही पन्ने में, एक ही पेज में हम प्राप्त कर सकते हैं। तो ये जो विधि होती है सूचकों द्वारा प्रश्नावली भरवाने की, इसके अंतर्गत क्या किया जाता है कि एक प्रश्नावली का निर्माण करवाकर भिन्न-भिन्न क्षेत्रों में जाकर संबंधित लोगों से वो प्रश्नावली भरवाई जाती है और उसके आधार पर आंकड़ों का संकलन किया जाता है। तो क्या होती है प्रश्नावली और एक अच्छी प्रश्नावली में कौन-कौन सी विशेषताएँ होनी चाहिए, ये हमको जान लेना बहुत जरूरी है। आइए देखते हैं कि एक अच्छी प्रश्नावली में कौन-कौन सी विशेषताएँ होनी चाहिए। सबसे पहले तो इसमें प्रश्नों की संख्या कम होनी चाहिए, यानी कि आप एक उद्देश्य निर्धारित कर लें। अगर आपका उद्देश्य किसी क्षेत्र में शिक्षा का स्तर ज्ञात करना है तो उस प्रश्नावली में जो प्रश्न हो वो इस उद्देश्य को पूरा कर रहे हो कि प्रश्नावली भरवा लेने के पश्चात आप आसानी से पता लगा लेंगे कि उस क्षेत्र में शिक्षा का स्तर क्या है। जैसा कि हम पूर्व में भी इस प्रश्नावली को पढ़ चुके हैं, इस तरह की प्रश्नावली का प्रयोग आप करेंगे जिसमें बहुत ही स्पष्ट, सुंदर और साफ अक्षरों में प्रश्न जो है वो अंकित होंगे। प्रश्न छोटे भी होने चाहिए, बहुत बोरियत भरे प्रश्न जिनको पढ़ के नीरसता आ जाए लोगों में, इस तरह के प्रश्न ना हो तो ज़्यादा उपयुक्त रहेगा। वैसे ही इन प्रश्नावली के और आ, क्या इनमें होना चाहिए कि प्रश्नों का प्रारूप जो हो वो सरल हो, स्पष्ट हो, समझ में आने लायक हो। कहने का मतलब ये है कि अगर हम किसी व्यक्ति की शिक्षा का स्तर हम ज्ञात करें और हम प्रश्नों हमने उसमें प्रश्न डाले हैं कि आय कितनी है आपकी, गाँव में रोड कैसी है, गाँव में पानी की क्या व्यवस्था है, तो ये सारी चीज़ें कहीं दूसरी जगह में मुड़ जाती हैं, निरर्थक सिद्ध हो जाती हैं। हमने अपना उद्देश्य निर्धारित किया है कि हमको क्या पता लगाना है और उस उद्देश्य के आधार पे ही हम प्रश्नावली का निर्माण करेंगे। तीसरी इसमें एक चीज़ ये होनी चाहिए कि वर्जित प्रश्न ना हो, यानी कि ऐसे प्रश्न कभी ना डाले किसी प्रश्नावली में जिसको पढ़कर मानसिक रूप से कोई आघात पहुँचे या उस प्रश्नों का उत्तर वो ना देना चाहे। जैसे अगर आप शिक्षा का स्तर पता लगा रहे हैं तो इस तरह के प्रश्न ना डालें कि जब आप दसवीं कक्षा में अनुत्तीर्ण हुए तो आपको क्या अनुभव हुआ। अब इस तरह के प्रश्न अगर हम डालेंगे तो सामने वाला एक तो उसका उत्तर देना नहीं चाहेगा और दूसरा हो सकता है वो मानसिक रूप से उसको कुछ आघात पहुँचे, तो ऐसे प्रश्नों को समावेश करना गलत होता है। वैसे ही अगर हम प्रश्नावली के अन्य गुणों की चर्चा करें तो प्रश्नावली में एक तो प्रश्नों का क्रम सही होना चाहिए। किस तरह के क्रम होने चाहिए? मान लीजिए आय ज्ञात करना है, आय पे हम सर्वे कर रहे हैं, तो आप इस तरह से अगर लिखेंगे कि आपकी आय, वार्षिक आय कितनी है, और अगर आप ऐसा लिख दिए आपकी वार्षिक आय कितनी है, पहला प्रश्न। दूसरा, क्या आप नौकरी करते हैं या आप किसी व्यवसाय में हैं? तो पहले तो आपने वार्षिक आय पूछ ली, अब आप पूछ रहे हैं कि आप नौकरी करते हैं या व्यवसाय करते हैं, तो कहीं ना कहीं ये क्रम अनुचित है, इसको हम पलट देंगे। पहले हम पूछेंगे कि आप नौकरी करते हैं या कोई व्यवसाय करते हैं, फिर हम पूछेंगे कि आपकी वार्षिक आय कितनी है। तो प्रश्नों का क्रम जो है वो सही होना चाहिए। इसी तरह से निर्देश, जब आप अपने वार्षिक परीक्षा का प्रश्नोत्तर हल करने बैठते हैं तो आप देखते होंगे कि सर्वप्रथम एक निर्देश दिया गया रहता है, उस निर्देश के अनुसार ही आप अपनी प्रश्नों का उत्तर हल करते हैं। बिल्कुल सभी प्रश्नावली में उसी तरह के निर्देश दिए जाने चाहिए कि प्रश्नों की संख्या कितनी है, आपको उत्तर किस क्रम में देना है, सही या गलत, हाँ या नहीं, किस तरह से आपको उत्तर लिखना है, किस कलर की पेन यूज़ करनी है या पेंसिल से भरने हैं, ये सारे जो छोटे-मोटे निर्देश होते हैं वो प्रश्नावली में पहले से ही दे दिए जाने चाहिए। वैसे ही प्रश्नावली में केवल अनुसंधान से संबंधित प्रश्न ही होने चाहिए। जिस विषय पर आप रिसर्च कर रहे हैं, जिस विषय का आप अनुसंधान कर रहे हैं, केवल उससे संबंधित प्रश्न ही आपको प्रश्नावली में लिखने हैं। जैसे मैंने पहले ही बताया कि जानना है शिक्षा का स्तर और आप पूछ रहे हैं नाली, सड़क, परिवहन योजना का क्या आ, हाल है उनके गांव में, तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें गलत हैं। उद्देश्य परक ही प्रश्नावली का निर्माण करना चाहिए। ओवरऑल हम यह कह सकते हैं कि अनुसंधान के उद्देश्य को जो पूर्ण करे वही वास्तव में सही प्रश्नावली है। प्राथमिक समंकों के संकलन के जैसे ही द्वितीयक समंकों के संकलन की भी बहुत सारी विधियां होती हैं। आइए देखते हैं किन-किन रीतियों से हम द्वितीयक समंकों का संकलन करते हैं।
द्वितीयक समंकों के संकलन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हम दो स्रोतों का, दो प्रकार के सोर्स होते हैं संकलन के, इनका हम प्रयोग करते हैं। एक होता है प्रकाशित स्रोत और दूसरा अप्रकाशित। पहले हम बात करेंगे प्रकाशित स्रोतों की। कौन-कौन से ऐसे स्रोत हैं जिनमें किए गए प्रकाशन के द्वारा हम द्वितीयक समंकों का संकलन करते हैं। तो अगर हम प्रकाशित स्रोतों की बात करें तो सबसे पहली बात आती है सरकारी प्रकाशन की, यानी कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा समय-समय पर उनके द्वारा जो अनुसंधान किए जाते हैं उनको किन्हीं किसी, किसी न किसी किताब में उनको प्रकाशित किया जाता है। जैसे कुछ उदाहरण मैं यहाँ पे आपके सामने रख रही हूँ। सरकारी प्रकाशन जो होते हैं उनके अंतर्गत होता है राष्ट्रीय आय संबंधी आंकड़ों का प्रकाशन किया जाता है, यानी सरकार जो समय-समय पर राष्ट्रीय आय के बारे में जानकारी हासिल करती है, प्रति व्यक्ति आय, राष्ट्रीय आय, जिसमें हम सकल घरेलू उत्पाद, शुद्ध घरेलू उत्पाद, इन सब चीज़ों की कैलकुलेशन की जाती है। तो उससे रिलेटेड जो भी आंकड़े होते हैं उनको सरकार अपने वार्षिक प्रकाशन में प्रकाशित करती है। अगर किसी व्यक्ति को आय से संबंधित कोई जानकारी हासिल करनी है, राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति आय से संबंधित, तो इन प्रकाशित आंकड़ों को वो द्वितीयक समंकों के रूप में यूज़ कर सकता है। वैसे ही सरकार द्वारा ग्रामीण ऋणग्रस्तता से संबंधित, मतलब गाँव में ऋण की स्थिति क्या है, जो कृषक परिवार है या गाँव के जो परिवार हैं उनकी क्या स्थिति है, कितना ऋण उनके ऊपर है, ऋणों पर ब्याज की दर क्या है, तो इस सबसे रिलेटेड जो भी सर्वे किए जाते हैं उनका एक प्रकाशन ग्रामीण ऋणग्रस्तता के अंतर्गत किया जाता है। वैसे ही बहुत सारे आर्थिक सर्वेक्षण होते रहते हैं समय-समय पर। जनगणना संबंधी आंकड़े आप सब जानते ही हैं, जनगणना से संबंधित जो आंकड़े होते हैं वो भी सरकार के द्वारा प्रकाशित किए जाते हैं। व्यापारिक आंकड़े होते हैं, व्यापार की स्थिति क्या है देश में, उससे संबंधित आंकड़े वार्षिक पुस्तकों में प्रकाशित किए जाते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक बुलेटिन, जो कि भारत के सभी बैंकों की जो वास्तविक स्थिति है उसको प्रदर्शित करता हुआ वर्ष में एक बार जो प्रकाशित होता है भारतीय रिजर्व बैंक बुलेटिन। तो ये कुछ उदाहरण है प्रकाशन के जो सरकार, केंद्र सरकार या राज्य सरकार द्वारा समय-समय पर प्रकाशित किए जाते हैं। इसके अलावा ऐसे बहुत सी प्रकाशित पुस्तकें हैं जो सरकार प्रकाशित करती है और अगर कोई अनुसंधानकर्ता चाहे तो इन प्रकाशित पुस्तकों को द्वितीयक समंक के रूप में प्रयोग कर सकता है, यानी इनके आंकड़ों को वो हासिल कर सकता है।
वैसे ही अगर हम अर्ध सरकारी प्रकाशन की बात करें तो अर्ध सरकारी प्रकाशन के अंतर्गत क्या-क्या आता है? नगर निगम, नगर पालिकाओं द्वारा जो प्रकाशित लेख होते हैं, जिला बोर्ड, विश्वविद्यालय द्वारा जो समय-समय पर अनुसंधान के पेपर जो प्रकाशित किए जाते हैं उनकी हेल्प ले सकते हैं द्वितीयक स्रोत के रूप में। जन्म, मृत्यु, स्वास्थ्य, शिक्षा, इन सब से संबंधित बहुत सारे प्रकाशन इनके द्वारा किए जाते हैं, उनकी हेल्प हम द्वितीयक समंक के संकलन के रूप में ले सकते हैं। वैसे ही अगर हम प्रकाशनों की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशन भी बहुत से होते हैं, यानी अंतर्राष्ट्रीय संस्थाएँ और विदेशी सरकारें जो होती है वो भी कुछ प्रकाशन करती हैं, इनके अंतर्गत आते हैं। कुछ प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशनों की अगर हम बात करें तो होता है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, जिसे हम कहते हैं I L O, international labour organisation. विश्व में श्रमिकों की स्थिति, श्रमिकों की कार्य क्षेत्र, उनकी दशाएं, उनसे संबंधित जो वास्तविक स्थिति होती है सर्वे के दौरान, उसका प्रकाशन इसमें किया जाता है। तो अगर कोई व्यक्ति, कोई अनुसंधानकर्ता श्रमिकों की दशाओं पर कोई अनुसंधान करना चाहता है तो इन पुस्तकों को वो द्वितीयक समंक के रूप में यूज़ कर सकता है। वैसे ही संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा अपना प्रकाशन किया जाता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन से आप सभी परिचित है, W H O, World Health Organization, जो समय-समय पर विश्व में स्वास्थ्य की स्थिति, महिलाओं की, बच्चों की, पुरुषों की, विश्व में महामारी जो फैल रही है उनकी स्थितियों, सबके बारे में वो विस्तार से अपने प्रकाशनों में उल्लेख करता है। तो अगर स्वास्थ्य के क्षेत्र में किसी प्रकार का कोई रिसर्च करना चाहे, अनुसंधान करना चाहे, तो डब्ल्यू एच ओ द्वारा प्रकाशित लेख का प्रयोग वो द्वितीयक समंक के रूप में आसानी से कर सकता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष समय-समय पर मुद्रा की स्थिति के बारे में सभी जानकारियाँ दी रहती है। विश्व बैंक, वर्ल्ड बैंक, विश्व की वित्तीय स्थिति व विश्व में बैंकों की दशाओं के बारे में संपूर्ण प्रकाशन अपने प्रकाशित स्रोतों में करता है। तो अगर बैंक से रिलेटेड, स्वास्थ्य से रिलेटेड, श्रम संगठनों से रिलेटेड कोई भी अनुसंधानकर्ता अनुसंधान करना चाहे तो इन सभी अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशित स्रोतों का प्रयोग वो अपने अनुसंधान में बिल्कुल कर सकता है। वैसे ही अगर हम बात करें आयोग और समितियों की, तो वैसे तो हम देखें तो हमारे पास वित्त आयोग, एकाधिकार आयोग, योजना आयोग, ये बहुत से आयोग सरकार द्वारा बनाए गए हैं। ये कुल मिलाकर एक प्रकार की समितियां हैं जो एक सामूहिक रूप से इन पर काम करती है। जैसे वित्त आयोग जो है उनके जो सदस्यगण हैं वो भारत के वित्त पर, धन के आवागमन पर धन पैसा कहाँ से आए, कहाँ से जाए, सीधे सरल शब्दों में अगर देखा जाए तो पैसा कहाँ से प्राप्त किया जाए और कहाँ पर खर्च किया जाए, इस तरह के जो मुद्दे होते हैं उन पर चर्चा करने के लिए और कोई हल निकालने के लिए छोटी जो बड़ी समितियाँ जो सरकार के द्वारा बनाई जाती है, ये समय समय पर अपनी रिपोर्ट प्रकाशित करती हैं। तो अगर कोई अनुसंधानकर्ता इनसे रिलेटेड कोई अनुसंधान करना चाहे तो इन समितियों द्वारा जो लेख समय समय पर प्रकाशित किए गए हैं उनसे वो कुछ आंकड़े द्वितीयक समंक के रूप में आसानी से प्राप्त कर सकता है। इसी के साथ साथ कुछ पत्र पत्रिकाएं भी छपती है। आप देखते होंगे इकोनॉमिक्स टाइम, कॉमर्स से रिलेटेड बहुत सारी पत्रिकाएं, इंडस्ट्रियल टाइम, ऐसे ही बहुत सारी और पत्रिकाएं हैं, वीकली इकोनॉमिक्स जनरल है और से बहुत से जनरल हैं, बहुत सी पत्रिकाएं हैं जिनमें आर्थिक, वित्तीय, स्वास्थ्य संबंधी, बैंकों से रिलेटेड बहुत सारे विवरण जो है वो दिए रहते हैं, बहुत सारे आंकड़े दिए रहते हैं। तो इन आंकड़ों का प्रयोग कोई अनुसंधानकर्ता द्वितीयक समंक के रूप में कर सकता है। ऐसे ही अगर हम प्रकाशनों की बात करें तो कुछ अनुसंधान संस्थाएं जो भी अनुसंधान करती हैं उन अनुसंधानों के लिए एक रिपोर्ट तैयार करती हैं। जैसे सांख्यिकी के क्षेत्र में जो कार्य किए गए हैं या आर्थिक शोध किए गए हैं, विश्वविद्यालय के अंतर्गत जो विद्यार्थियों ने जो शोध किया हुआ है, आर्थिक विकास के लिए जो शोध किया गया है, इन सब शोध को केवल मौखिक रूप से ही नहीं रखा जाता या केवल एक किताब में बंद करके नहीं रखा जाता, बल्कि इनके जो आंकड़े निकल कर आते हैं, इनके जो रिजल्ट निकल कर आते हैं वो प्रकाशित कर दिए जाते हैं। तो इन प्रकाशित आंकड़ों को आप द्वितीयक समंकों के रूप में यूज़ कर सकते हैं। वैसे ही व्यापारिक संघों द्वारा चैम्बर ऑफ कॉमर्स की बात कर लें, हम सहकारी समितियों की बात कर लें, हम बैंकों की बात कर लें, व्यापारिक बैंकों की बात कर लें, तो प्रत्येक ये जो व्यापारिक संगठन संस्थाएं हैं ये अपनी समितियों की एक वार्षिक रिपोर्ट, एक एनुअल रिपोर्ट जरूर जारी करती हैं। तो इनमें उनके वार्षिक आंकड़ों को प्रदर्शित किया जाता है। इन आंकड़ों को हम द्वितीयक समंकों के रूप में आसानी से हासिल कर सकते हैं। ठीक इसी तरह अगर हम व्यक्तिगत अनुसंधान की बात करें तो कोई भी व्यक्ति जो कोई रिसर्च करता है, कोई अनुसंधान अगर वो करना चाहता है और अगर वो उसमें सफल होता है तो उसका क्या आउटपुट मिला, क्या उसने सर्वे किया, क्या उसने रिजल्ट निकाला, उसका भी प्रकाशन वो करता है। क्योंकि उसके द्वारा किए गए जो अनुसंधान होते हैं, उसके द्वारा प्राप्त किए गए जो आंकड़े होते हैं वो कहीं ना कहीं आगे चल के किसी दूसरे व्यक्ति द्वारा द्वितीयक समंक के रूप में यूज़ किए जा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं द्वितीयक समंकों के स्रोत, जिनके आधार पर हम अपने अनुसंधान को आगे बढ़ा सकते हैं। अब हम देखते हैं द्वितीयक समंकों का जब हम प्रयोग करते हैं तो हमको कौन-कौन सी सावधानी रखनी होती है। द्वितीयक समंकों के संकलन में अगर हम सावधानी की बात करें तो बाउले की एक परिभाषा हमारे सामने आती है। बाउले ने कहा कि प्रकाशित समंकों को बिना उसका अर्थ एवं सीमाएं जाने जैसे का तैसा स्वीकार कर लेना कभी सुरक्षित नहीं होता और उन पर आधार तर्कों की आलोचना करना सदैव आवश्यक है। ऐसे ही अगर हम कॉर्नर की परिभाषा देखें तो उन्होंने कहा है, अन्य व्यक्तियों द्वारा संकलित समंकों का प्रयोग सावधानी से न किया गया तो प्रयोगकर्ता के लिए वे खतरे से पूर्ण होते हैं। हमने इसके पहले पढ़ा कि क्या होते हैं द्वितीयक समंक और कैसे हम उनका कलेक्शन करते हैं, कहाँ से हम उनको लेते हैं आधार बनाने के लिए। लेकिन जब हम उनका प्रयोग करते हैं तो हमको बहुत सी सावधानियां रखनी होती है, क्योंकि हमने पिछले अध्यायों में पढ़ा है कि द्वितीयक समंक जो होते हैं वो किसी अन्य व्यक्ति द्वारा अपने अनुसंधान के दौरान कलेक्ट किए गए होते हैं। अब उनको हम, जैसे कि बाउले ने कहा कि जैसे का तैसा हम उनको यूज़ ना करें, हम उसके बारे में क्या करें, उनके आधारों की, उनके तर्कों की जांच कर लें, उनके जो आलोचनात्मक बिंदु हैं उनकी हम जांच कर लें और उसके बाद अपने उद्देश्य के अनुसार उसको प्रयोग में लाएं। कॉर्नर का भी यही कहना है कि द्वितीयक समंक को एज इट इज उठा लेना और अपने अनुसंधान में उसका प्रयोग कर लेना गलत है, और अगर हम ऐसा करते हैं तो कहीं ना कहीं वो हमारे अनुसंधान के लिए खतरा हो सकता है, यानी हो सकता है कि हमारे अनुसंधान में हम जिन आंकड़ों का प्रयोग कर रहे हैं वो गलत है। तो इन परिभाषाओं के आधार पर हम कुछ ऐसे बिंदु निकालेंगे जिसमें हम देखेंगे कि द्वितीयक समंक को प्रयोग में लाने से पहले हमको क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए। इसको हम दो भागों में बांट सकते हैं। एक तो आंकड़ों की विश्वसनीयता पर ध्यान दिया जाना चाहिए और दूसरी बात, आंकड़ों को प्रयोग लाने से पहले देखना चाहिए कि आंकड़े उपयुक्त हैं कि नहीं, यानी कि आंकड़ों की उपयुक्तता पर भी ध्यान देना आवश्यक है। आंकड़ों की विश्वसनीयता की अगर हम बात करें तो हमको देखना चाहिए कि आंकड़े जहां से संकलित किए गए हैं, जहां से लिए जा रहे हैं, जिस व्यक्ति ने उनका संकलन किया है वो पर्याप्त मात्रा में है कि नहीं है, और वो क्या वो सही व्यक्ति द्वारा संकलित किया गया है, तो इसकी पुष्टि पहले से कर ली जानी चाहिए। उसके बाद हमको देखना चाहिए कि संकलन के लिए जिस रीति का प्रयोग किया गया है क्या वो सही है।
किसी गलत रीति का प्रयोग करके अपर्याप्त आंकड़े तो नहीं लिए गए हैं, इस पे ध्यान दिया जाना चाहिए। वैसे ही हमको देखना चाहिए कि हम जो आंकड़े ले रहे हैं वो अवधि के अनुसार सही है या नहीं है। जैसे हम आज की अगर जनसंख्या के क्षेत्र में कुछ छोटा-मोटा सर्वे करना चाहते हैं और हम आज से 30 या 40 साल पहले के जनगणना के आंकड़ों को अगर हम आधार मान के चलते हैं तो कहीं ना कहीं वो हमारे अनुसंधान के लिए खतरा बन जाएगा। तो सही अवधि का चयन करना भी जरूरी है। वैसे ही हमको ये देखना है कि जो हम जिन आंकड़ों को हम ले रहे हैं, द्वितीयक आंकड़ों को, वहाँ पर पक्षपात की संभावना ना हो। ऐसा नहीं कि अनुसंधानकर्ता जो रिजल्ट लाना चाह रहा है उसके अकॉर्डिंग वो आंकड़ों को कलेक्ट करे, उसके अकॉर्डिंग वो आंकड़ों को लाए, तो यहाँ पे पक्षपात की संभावना बनी रहती है। इन बातों का हमको ध्यान रखना है। उपयुक्तता की अगर हम बात करें कि कौन से आंकड़े उपयुक्त हैं, तो सही सीधे शब्दों में हम कह सकते हैं कि आंकड़े जो उद्देश्यपूर्ण हो, यानी कि ऐसे आंकड़े जो जिनके बारे में आप अनुसंधान कर रहे हैं उसके उद्देश्य में वो उद्देश्य से वो मिलते हो। जैसे आप आय के बारे में कोई सर्वे कर रहे हैं तो आप आज से पहले तक आय के बारे में जितने सर्वे किए गए हैं उनसे रिलेटेड रिपोर्ट को ही द्वितीयक आंकड़ों के रूप में प्रयोग करेंगे, तभी वो आपके लिए उद्देश्यपूर्ण होंगे। वैसे ही वो पर्याप्त हो, यानी उतने आंकड़े आपको मिल सके जितने की आपको आवश्यकता है। सजातीय हो, जैसे मैंने कहा कि अगर आप आय पे अनुसंधान कर रहे हैं तो आपको आय से रिलेटेड आंकड़े चाहिए। साक्षरता पे अगर आप अनुसंधान कर रहे हैं तो पहले जो साक्षरता पे अनुसंधान हो चुके हैं उससे रिलेटेड आंकड़े चाहिए। तो सजातीयता जो है वो बनी रहनी चाहिए। वैसे ही अगर हम शुद्धता की बात करें तो हमको जैसे कि बाउले ने भी कहा और कॉर्नर ने भी कहा कि यहाँ पर जो आंकड़ों की शुद्धता है उसकी जांच कर ली जानी चाहिए कि वो सही है, शुद्ध है या नहीं है, क्योंकि अगर हम ऐसा नहीं करते तो कहीं ना कहीं आंकड़ों के अशुद्ध होने की या खतरे की संभावना बनी रहती है।